हम सबको पता है कि पानी पीने से बहुत सारी बिमारी दूर हो जाती है और ये भी पता है कि क्या-क्या बिमारी होती है अगर हम पानी नहीं पिएंगे पर फिर भी हम पानी पीने में आलस्पन और चेहरे बनाते हैं बजपन में दूद और पानी पिलाने के लिए हमारी मा Ahpetto में बहुत तरी के आजमाती थी पर अब हमें कोई चलाने वाला नहीं है और नहीं कोई डाकने वाला ए हमें हमारी सेहात का क्याल खुद ही रखना होगा और इसलिए आज हम आपको पानी के अंदर लेमन डाल कर पीने से होने वाले फाइदे के बारे में बताएंगे तब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आज काई गुर को सब्सक्राइब करना ना भूले लेमन वाटर पर ज्यादत और कोई रिसर्च नहीं हुए है और हमें पता है कि लेमन और पानी के फाइदे बहुत है इसलिए जब आप पानी पीते वक्त थोड़ा सा निम्बू निचोड ले ताकि थोड़ा डिफरेंट टेस्ट आए और आपको पानी और निम्बू दोनों इजियर वेट लॉस टरीज बताती है कि पॉलिफेनल एक्सी ऑक्सिदेंस जो लेमन के अंदर मिलते हैं वो वेट गेन करने से कम करता है और हमें ये भी पता है कि डेली बेजिस पे पानी पीने से पेट फुल हो जाता है और ये डाइट और वेट लॉस में हेल्प करता है बेटर हाइडरेशन जैसे कि हम 3-4 पानी के ग्लासेस आराम से पी सकते हैं पर हमारी बोडी को डेली आंट ग्लासेस की जरूरत होती है इसी लिए 3-4 ग्लास के बाद एक और ग्लास हमें पीने के लिए बहुत भारी लगता है तो अगर आप लेमन एट कर देंगे पानी में तो एक जूस समझकर आप पानी का इंटेक आसानी से कर सकते हैं गेटिंग विटामिन सी जैसे कि हमने पहले भी आपको विटामिन सी के अंगिन्दत फाइदे बताये हैं वैसे ही लेमन के अंदर जो विटामिन सी है वो आपको मिलता है विटामिन सी एक ऐसा वाटर इंटेक से ही होगा, लेमन के अंदर जो विटामिन C होता है, वो आपके स्किन पर व्रिंकल्स आने नहीं देता और आपको यंग लूप देता है No Kidney Stones, Kidney Stones basically calcium deposits है और experts कहते हैं कि सिट्रिक एसिट लेने से किड्नी स्टोन्स डेवलब होने का रिस्क कम हो जाता है और लेमन के अंदर बहुत ज्यादा सिट्रिक एसिट पाया जाता है, वाटर से भी किड्नी स्टोन्स होने के चांसे कम हो जाते हैं इसलिए लेमन वाटर किड्नी स्टोन्स के लिए बहुत अच्छा कॉंबिनेशन है तो जब भी आप घर से बोटल ले उसमें थोड़ा सा निम्मूनी छोड़कर लेकर जा सकते हैं तो येस ऐसा रोज करने से आपके हेल्थ को काफ़ी ज्यादा फायदे होंगे और अगर आपके पास भी इससे जुड़ी और भी कुछ जानकारी हैं तो हमें कमेंट सेक्षिन में ज़रूर लिखें और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेर और कमेंट करें तो अगले वीडियो तक के लिए अलविता दोस्तो धन्यवाद